इस्तिफा देना चाहिए इस्तिफा देना चाहिए हम भारतिय लोगों के बीच देश और सम्विधान के खिलाफ अन्याय पर हमारे ग्रह मंत्री को इस्तिफा देना चाहिए उनको इस्तिफा देना चाहिए इस्तिफा देना चाहिए हमारे देश वासियों के बीच में अन्याय पर रोक लगानी चाहिए इस्तिफा देना चाहिए हमारे देश के सम्विधान के प्रति अन्याय पर रोक लगानी चाहिए have a nice day a bull ticket ha नमस्कार पुलिटेन में आपका स्वागत है मुंबई में किन-किन यगोप पर बंबलास होने वाला है इसमें कौन-कौन शामिल है और सुरक्षा पलोने राजे के बचाओ के लिए क्या-क्या एक्शन लिया है इसके बारे में हमें अब तक जो खबर मिली है उसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं खबर मिली है कि पाल घर में इस सिलसले में कुछ लोगों का अरेस्ट किया गया है सूचना है कि आतंगवादियों का लीडर पुलिस के हाथ चड़ गया है ग्रह मंत्री के लोगों का कहना है कि राजे में फैल रही आतंग की गत्विदियों के खिलाफ उनकी पकड़ मजबूत होती जा रहे है ग्रह मंत्री का कहना है कि सभी आतंगवादी जल्दी पकड़े जाएंगे मंत्री जी का कहना है कि राजे में अलग-अलग जगों पर बंबलास्ट करने वाले आतनगादियों को पुलिस भूलने में जुटी हुई है वही दूसरी ओर साइबर सेल का कहना है कि मुंबई में प्राइबिट सेंटर से ये मेल भेजा गया है और ये सच है ये जोट ये पता नहीं कुस दिनों से ऐसी गलत अफवा फैलने की वज़े से पुलिस प्रशासन और पप्लिक के बीच में डर पैदा हो गया है वो सकता है ये दूसरा मेल भी अफवा फैलाने के लिए भीजा गया हो पुलिस आयूत का कहना है कि कभी-कभी स्टुडेंट भी इस तरीके की हरकते करते हैं और इस तरीके के अफवा से पुलिस का टाइम बरबाद होता है इसलिए कई बार ऐसे केसों को नजर अंदाज करना पड़ता है लेकिन फिलाहाल पुलिस डिपार्टमेंट का कहना है कि मुंबई में अलग-अलग जगों पर बंबलास्ट होगा ऐसा जो मेल मिला है उसको लेकर हम चुप-चाप नहीं बैठ सकते हैं ऐसी परिस्तिती में ग्रह मंत्री ने सबको एक चुट कोकर एक्शन लेने की बात कही है कि मुंबद की बात कि अधिता है प्रिमिन कर दो नग्ट करने नहां जर्फ आजर तुर में अ डरी नहां जर नहां आजर प्रिपर में अज़ते हो प्रेट अज़त में यहां अम सक चे आजा है अजय को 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 अजय क को पूल रहा है हां ठीक हां पूच गए हां तरह करता हूं मैंने कहा रहा बाद में बात करता हूँ सर मुंबई में होने वाले बंबिसफोटो के बारे में आपको क्या जानकारी मिली है जो मेल मिले हैं वो सही है या गलत सर बिसफोट के बारे में आपको जो खबर मिली है वो कहां से मिली है इस केस की जो तैकिकात कर रहे हैं उनका नाम है मुहम्मत इकबाल जो अपना काम बहुत अच्छे से कर रहे हैं आप रिपोर्टर लोग भी बड़े अच्छे से काम कर रहे हैं पिछले कुछ दिनों से लोग डर के साए में जी रहे हैं और उनके साथ अन्याई भी हो रहा है इसके पीछे आतंकवादियों का हाथ है इसके बावजूद भी आप एक्शन क्यों नहीं ले रहे हैं मैं कहे रहा हूँ ना मंत्री जी की बीवी को यहां डिलीवर के लिए एडमिट किया गया है इस तरह कि बाते करने के लिए हम बाद में समय निकालकर इंट्रव्यू के लिए बुलाएंगे आपको अब आप लोग जाएए जाएए आसर आप चलिए ना सर आपने कोई जवाब नहीं दिया है सर आप भी मंत्री बनने से पहले एक आम आदमी ही थे घर परिवार के साथ आप देश की भी रक्षा करेंगे लेकिन फिर भी मेरे लिए ये सब सवाल करना बहुत ज़रूरी है एक इंसान का फर्ज वाँ से शुरू होता है जहां से उसका परिवार मा बाप बहन भाई बीबी बच्चे और उन सभी लोगों के लिए एक वक्त का खाना थोड़े से प्यार ज़रूरत पढ़ने पर दवा ये सब जो देटा है वही एक जिमेदार इंसान होता है उसके बिना मंच पे भाशन देना बस एक नाटकी होता है हां ठीक है ठीक है यहां डरने की जरूरत नहीं है जो भी केस मुहम्मद इकबाल ने लिया है उसे पूरा किये वेगर कभी नहीं छोड़ता है आप लोगों के लिए कोई नई ख़बर नहीं है आप लोग अच्छी तरह जानते हैं कि हम हारेंगे नहीं आप कॉपरेट कीजि इसलिए यहां पर पहला सवाल जो होता है उसका जवाब देने के लिए अरे खुद साक्षात भगवान आते हैं आज की ताजा खबर मुंबई में दिवरता से बढ़ते हुए आतंग को रोकने के लिए इस केस को स्पेशल आफिसर मुहमद इकबाल को सौपा गया है ग्रे मन्ति अपनी बीबी के डिलिवरी के लिए अलाइट सूपर स्पेशल इडि हॉस्पेडल में अपने परिवान से मिलने गए हैं उन्होंने मीडिया के सामने यह बात कही कि मुहमद इकबाल इस केस के नए आफिसर होंगे जो हर हाल में इस केसु सॉल्व करके रहेंगे ऐसा मंतरी जी का मानना है हाई अच्चू कहां जा रहे हो पापा को लेकर दोक्तर अंकल से मिलने जा रही हूं क्यों क्या हुआ बताओ ना अच्चू बताओ ना कोई सर्प्राइज है नहीं बेटी यह डॉक्टर अंकल को एक तोफा देना चाहते हैं यह देखो ड्रॉइंग भी है यह डॉक्टर अंकल के लिए है जर्ण मुझे भी दिखाओ ना सिर्फ ट्रॉइंग ही नहीं गाना भी लिखा है अहां ऐसी बात है क्या गाना जर्ण गाकर सुनाओ मुझे भी तो सुनना है बाद में सुनाओंगी ंह works था र्डंक्सटूर लिए-ट meanwhile ऐस सुनाओंगी कें तो mindset कि हुआ भूए प्रुमर्ण झाफ पड़ा कि जाका शेकार के वर। सорी हм सरी जब हुआ कि अुआ एक गगे ज़िए झाल भाव लग। हम वेखनी हमें है wil warto भी हुआ है अख हुआ है हुआasan किया हो दॉक्टर , कुछ नहीं , दर्द काम करने के लिए स्ट्रिप्ट दे रहा हूं शिस्टर जरा बाल को बालसर को बुलाओ ना की का सार अरे अच्चु तुम डॉक्टर अंकल से मिलने डॉक्टर अंकल अभी बिजी है बेटी हम रूम पर चलते हैं डॉक्टर अंकल वहीं आजाएंगे कितना टाइम हो गया अभी तक नहीं आए तुम चिंता मत करो वह आजाएंगे इसको डॉक्टर अंकल को एक तौफा देना है इसका सर्प्राइज गिफ्ट है लाओ मुझे दो मैं दे दूँगी नाई चलो बेटी हम चलते हैं चलो यह लड़की कौन है? अरे आप नहीं जानते? यह हमारे सर की बेटी है वो कॉलेज में प्रोफेसर थे चार महीने पहले उनका एक्सरेंट हो गया था अपनी फैमिली को खो चुके है यह इनकी बेटी है अच्चू उस हादसे में बस यह दो लोग ही बच पाए साहब चल नहीं पाते हैं पर उनकी बेटी एकदम ठीक ठाक है अपने पिता को संभालना खाना खिलाना, दवा पिलाना सब अच्चू ही करती है बहुत ही प्यारी बच्ची है आप भी डॉक्टर साब यह क्या कर रहे हो एक इंसान इतना दर से तडप रहा है और आप उसकी पल्स चेक कर रहे हो उन्हें उठाव जल्दी ओ लेवर रूप में ले जाओ सर यह एक मंदरी की बीबी है डॉक्टर यह तुम्हारे लिए नॉर्मल होगा लेकिन हम लोगे के लिए पहली बार है आप समझ गए ना आप ज़रा डॉक्टर बाल गुपाल सर को बुलाईए ना अरे किसी को तो बुलाने दो इलाज तो शुरू करो आप पहले बाल गुपाल जी को बुलाईए डॉक्टर बालकुपाल को बुलाने में कोई फायदा नहीं है जब उनका काम खतम हो जाएगा वो सामने सो फोन करेंगे आप लोग डरी है मत हाँ, अरे काम खतम हो जाएगा तब वो फोन करेंगे डॉक्टर है या भगवान आप एक बार कोशिश तो कीजिए पॉक्टर वोनी यस डॉक्टर बाल बोपल है सर मंत्री जी की बीबी को लेबर बेन हो रहा है उनको लेबर वोर्ड में शिप्ट करने के लिए जित करें दिना दर्थ के कोई डिलिवरी हुई हो ऐसा कोई इतिहास नहीं है चाहे वो मंत्री की बीबी हो या किसी और की उस दर्थ के पीछे एक सुख का अनुभव है ये बात ओ लोग नहीं जानते थोड़ी दिर वेट करो फोल्ड फॉर्द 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 मूवेंट तिल यू डिलिवर हलो अहां ठीक है आगे बताईए इस दुनिया में उस मा के दर्थ को सम्मान देने में हम लोग आज भी पिछड़े हुए है समझे त्यान बढ़ गया है क्या और वैसे भी हमारे इस काम की कहा कदर होती है चलो रखटो डॉक्टर मंत्री जी की बीवी को लेबर पेंट शुरू हो गया है तो और एक आदमी जादा होने वाला है ठीक है हजार वार्ड में एक लेबर रूम डालने का मेरा सपना है लेकिन समय पर हजार बच्चे हजारों का रोना धोना हजारों दिलों का पहलना उस पल का सुख कैसा लगेगा एक्सक्यूज मी मैंने क्यूं गैनेकोलेजिकल स्पेशालिस्ट का कूर्स किया है ये तुम जानती हो ना ये काम करने से जो मन को शांती मिलती है वो शांती मुझे किसी और काम में नहीं मिलती है एक नौजात बच्चा मेरे हाथों से भगवान के रूप में जन्द लेता है उन्हें लाने के लिए कहो और सभी को लाने के लिए ओकी डॉक्टर सर से बात हो गई लेबर रूमें ले जाने के लिए कहा है चलिए क्विक फास्ट कि उन्हेश में लेपकाई ले जाने के लिए está है है कि अशे को कि नचे भी इचे ऐहाद बढ़ मोज़ेन कि अच्चकोन कि अच्चकर कर दो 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 कर कर दो आपका करूँ कर दो कर दो कर दो कर दो पता नहीं कहां चले गए इसे को पता नहीं चले गए बागि डॉक्टर्स को भी मत बताना ठ्यूक टिक रॉक मैं चकम कि दरने की कोई बात नहीं है अरे आप कहां जा रहे हैं अंदर जो है वो राज्य मंत्री जी की वीवी है अरे कहां जा रहे हो मेरी दू कोई सुनता ही नहीं हुआ कर दो हुआ है कौन है वहाँ? वल्कम दोक्टर पाल कोपाल कौन हो तुम और यहाँ क्या करे हो? यही सवाल यही सवाल तो इस राज्य के लोग कई सालों से मुझसे पूछ रहे हैं आप इनी बच्चों को ढूंटे हुए है न? तीन नवजाद बच्चे आखिर यह क्या पागलपन है? अगर एक बिकत अमा के बढ़ा है न तो इन्हें उड़ा दूँगा अरे इन बच्चों को पैदा हुए ठीक से एक मिनिट भी नहीं हुआ अभी तक इन बच्चों ने अपनी मा का दूद तक नहीं पिया है आखिर तुम चाहते क्या हो? हाँ, ऐसे ही मुद्दे पे आ जाओ मुझे इन तीनों मेंसे एक चाहिए बताओ इन मेंसे होम मिनिस्टर का कौन सा है? डॉक्टर मिनिस्टर का बच्चा कौन सा है? नहीं तो तीनों को उठा ले जाओंगा ए बाल गोपल इतना टेंशन में क्यों है? बताओ ना मिनिस्टर का बच्चा कौन सा है? सुनो मिस्टर, इन बच्चों की तरफ देखो इन्होंने आपका क्या भी घड़ा है? इस सवाल से कोई फायदा नहीं होने वाला और ये बाद तुम अच्छे से जानते हो तुमने पहचान लिया तो ठीक है नहीं तो तुम जाओ यहां से आप कौन है? और आप क्या चाहते है? आपके गुस्से के वज़ा क्या है? देखिए यह अभी अभी पैदा हुए है मासे मिलने ही पाए और ठीक से रोए भी नहीं है इन्होंने क्या भी गड़ा है? आखिर आपका मकसद क्या है? यह तो मैंने ही जानता लेकिन इसका अंजाम पुरा होगा वेरी गुड़ डॉक्टर बाते अच्छी कर लेते हो अभी आपको डाउट है ना कि मैं कौन हूँ? कहां से आया हूँ? मैं सैफ उत्दीन हूँ आजादी की लड़ाई लड़ने वाला एक योद था और इसे लिए होम मिनिस्टर के बेटे को यहां से उठाके ले जाऊंगा और अपना मकसद पूरा करूंगा इसलिए डॉक्टर मेरे सवाल का जवाब दे दे उसी में तुम्हारा फाइदा है इन में सो होम मिनिस्टर का कौन सा है बताना ठीक है बताता हूँ लेकिन पहले चेक करने दो ओके तुम्हें एक अच्छे इंसान हो मैं जानता हूँ इसलिए तुम पे भरोसा कर रहा हूँ पहले बच्चों के हाथों से टैग्स निकाने होगी नहीं तो और परिशन ही होगी अगर जरा भी शक हुआ इसे तो तीनों बच्चों की जान खत्रे में बढ़ जाएगी लेकिन इस समय भगवान का आशिरवाद मिला और वो फोन पर बात करने में जोड़ गया सही वक्त पर मैंने उन तीनों बच्चों के हातों से टैग्स भाड़ कर फैंक दिये कोई अंदर आएद उसे गोली मार देना मार ठीक है ठीक है ठीक है ख़दा आफिस यह है यह यह या फिर यह इनको पैदा हुए एक मिनिट भी नहीं हुआ है मैंने पैजा नहीं भा रहा हूं बट आई विल ट्राइ लेकिन उससे पहले मेरा एक सवाल है इन बच्चों ने और ग्रह मंत्री ने आपका क्या भी गड़ा है इट्स अ और जादा सवाल मत कर कहते है ना जंग में सब चायज होता है मुझे अपना मकसद पूरा करना है अभी भी तेरे पास टाइम है डॉक्टर बता देने तो मार दूँगा चल्दी से पताए इन मेंसे कौन है वो वो बच्चा मुझे हर हाल में चाहिए बाल को बारना है इस मकसद को पूरा करने का हुक्म मुझे उपरवाले में दिया है क्या उपरवाला यही चाहता है कि ये तीनों बच्चे मर जाएं? जरा इन बच्चों की तरफ देखो यही भगवान के माया है एक बात गौर से सुन लो इन तीनों मासुम बच्चों का इस्तेमाल करके तुम सारा इलजाम उपर वाले पर मट डालो एई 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 नहीं अपनी बगवास बंकर तुम लोगों को पैसे चाहिए ना? राज्य को खरीद सकता हूँ, इतना पैसा है मेरे पास पुलीस कस्टेडी में हमारा मेडिकल प्रोफेसर है, उसे हमें वापस छोडाना है इसलिए तु अपनी फालतू की बकवास बंकर और बता इन मेंसे मिनिस्टर का बच्चा कौन सा है और नहीं बताना है, तो जा यहां से और तू क्या सोचता है कि तेरी बातों से मैं अपना मकसद बदल दूंगा ये मैं जानता हूँ, लेकिन इन बच्चों को बचाये रखने के लिए इने एक दवा देना बहुत जरूरी है और अगर इनकी चान बचानी है, तो मेरा बहार जाना बहुत जरूरी है, वरना ये मर जाएंगे तो मरने देना, जब ये मरने ही वाले हैं, तो इनकी जिन्दगे क्यों बचाना चाहता है डॉक्टर, ये बता दे कि इसमें से मिनिस्टर का बच्चा कौन सा है, उसके बाद तू दो बच्चों को आराम से लेके चला जा नहीं तो तुम्हारी जरूरत पुरी करने के लिए बच्चों का जिन्दा रहना जरूरी है अगर हिने कुछ हो गया तो बाहर सभी लोग भड़क जाएंगे मैं आपकी मदद करूँगा लेकिन इसके लिए मुझे बाहर जाना जरूरी है इजाज़त दीजी प्लीज तू जा सकता है लेकिन अगर तू ने बाहर जाके पुलीस को बताने की कोशिश की ना तो मुश्किल में पढ़ जाएगा और इस हॉस्पिटल में कई सारे लोग हैं जो सब तबाह कर देंगे इसलिए होश्यारी मत करना अगर तू यहाँ लोटके नहीं आए तो फिर दुबारा लोटके यहाँ तुझे आना ही नहीं पड़ेगा इस हॉस्पिटल के अंदर ही सब तफन होके रह जाएंगे पिरे पास सिर्फ पंद्रा मिनट है अगर तू ने होश्यारी की तो समझ लेना सिर्फ पंद्रा मिनट का वक्त है अगर इन पंद्रा मिनट के अंदर कुछ नहीं कर पाया तो सिर्फ उन तीन बच्चों की जान ही नहीं बलकि पूरा अस्पताल खत्र में बढ़ जाएगा और यहाँ के लोगों को पता चल जाएगा तो हंगामा हो जाएगा किसी को पताए बिना और कोई दुरघट ना खाटे बिना हूँ मैं कैसे और किस तरह सबको बचाऊंगा यह सब क्या है डॉक्टर मंत्री जी की बीबी को आपने एगंटे से अंदर ही चोड़ दिया है उनकी कोई खबर तक नहीं है और आप खूम रहे हो अरे डॉक्टर साथ कुछ तो जवाब दीजिए इस अस्पताल में मुझसे मिलने कई लोग आते हैं सभी से मिलता फिरू क्या यह क्या हो रहा है कोई ठीक से जवाब नहीं दे रहा सब अपने-पने काम में बिजी है मेरे बेटे की स्थिती और इसके पोस्ट के हिसाब से हम किसी बड़े हॉस्पिटल में जा सकते थे पर सिर्फ आपकी वज़े से हम लोग यहाँ पर आये हैं देखे माजी माजी आपके बेटे को कुछ नहीं होगा आपके बेटे का सही इलाज चल रहा है मैं बूद रहा हूँ ना चिंता मत किजिए ओके हेलो वैसे आज कौन सा दिन है याद है न आपको आप काम में बिजी होंगे इसलिए मैंने सुचा मैं ही आपको याद दिला देती हूँ क्या बात है कुछ कह नहीं रहे आज छे दिसमबर है आज हमारी शादे की सालगिरा है आज शाम को आते वक्त कुछ सामान लाना है चल दी आईएगा मैं इंतिसार करूँगे ओज चल आपको खेंगे ओज़ाँ तक करूँगे याश्याओाँ है दो प्रादे आज़ाँ इससे दोता करूँगे आज दोता करूँगे बीन दयार सुन लो मेरे पुकार दुख के बादल खीरे दुख के बादल खीरे नईया बीच भावर इसे तुम थाम लो हरी नाम से कष्ट है निटता भगत को दर्शन देड़ो दुख के बादल खीरे नईया बीच भावर इसे तुम थाम लो दुख के बादल खीरे नईया बीच भावर इसे तुम थाम लो पापी यो कातू अब तो नाश कर गीता में कहें बचनों को साध्य कर कौरव के शर यंत्र से तूने द्रापड के तौल आज बचाएं सुन ले स्वामी तू तू ही मेरा भगवान है तेरे बीना कुछ भी अब तू ना संभ है दुख के बादल खीरे दुख के बादल खीरे नईया बीच भावर इसे तुम थाम लो मथूजे आप लो मधुर मधुर ये तेरी ये मुस्कान कैसे समझू मैं तो हुनादान दिल में मेरे दर्द है क्रिष्णा भावनाओं में बहती हो क्रिष्णा दर्द मुझे अब तो और नहीं अब सहना है जब जब तुझको देखू दिल को धन्रक मिलती है दिल नयार सुन लो मेरी पुकार दुख के बादल खीरे दुख के बादल खीरे नईया बीच भावर एसे तुम थाम लो हरी नाम से कश्ट है मिट का भक्त को दरिशन देड़ो क्रिशना तेरे भरुसे से संसर है दुख के बादल खीरे दुख के बादल खीरे नईया बीच भावर एसे तुम थाम लो क्रिशना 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 सर इसे लपटने के लिए कुछ लेकर आओ अब क्या हुआ डॉक्टर आदा घंडा रुकिया मैं आभी आता हूँ डॉक्टर आप कहा जा है पुझे राउंड्स पर जाना है बहुत सारे पेशेंट्स है पुष्या का काम निप्टाने के बाद ही बाहर जा सकते हो बेवज़ा परिशारी मत बढ़ाओ अगर आपको तकलीफ हो रहे तो हम लोग सिप्ट हो जाते हैं हम लोग बहुत बीजी होंगे आपको एक्सपिरेंस भी बहुत होगा लेकिन हम लोग वैसे बिल्कुल भी नहीं है पहलो तो आप अंदर जाएए या फिर हमें सिप्ट होने कानुमती दीजिए इससे आगे कुछ मन बोलिए जाएए जाएए बेबीज अब सिर्फ पांच मिनट बाकी हैं सिर्फ मैं ही नहीं इस हॉस्पिटल में तुम लोग तुम्हारे माँबाप सारे डॉक्टर्स सब एक साथ ऊपर जाने वाले हैं मुझे तो मेरी जन्नत नजर आ रही है और मैं धीरे धीरे करके उसके करीब पहुंच रहा हूं और मैं जानता हूं कि डॉक्टर आएगा ही इस कमिंग ही इस कमिंग ही इस कमिंग कर देतो ही इस कमिंग करेंda करेंग करेंग प्राइब प्राइब झाल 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 हलो, हलो, अरे फॉन भी नहीं लग रहा है, हाँ सिस्टर क्या हुआ, क्या बात है, इलाज हो रहा है, डॉक्टर अभी अंदर है, हाँ है ना अंदर, हम् दीदी, दीदी बहुत देर हो चुगी है, डॉक्टर अंकल कहां है, डॉक्टर अंकल अभी बिजी है, अच्चु को क्या चाहिए? पर डॉक्टर अंकल कहां गए है? डॉक्टर अंकल बहुत बिजी है, जैसे ही फ्री होंगे, उसके बाद अच्चु से मिलने आ जाएंगे. सुभा से डॉक्टर को ढूनने में लगी है, डॉक्टर से मिलके उन्हें एक तौभा देना चाहती है, एक गाना भी सुनाना चाहती है, अब ये बेशारी क्या करें? हर जगा ढूनते हुए आ रही है. हुए? के बास प्रॉक्टर को प्रॉक्त रही है, प्रॉक्त प्रॉक्त करें तो को दो रही है. मैंने, है बताए है पी, दोक्त औक? वर गुद दोक्तर युवर अजस्ट फर ताइम, बस तेड़ ही मिनट बागी था डाक्तर अंकल एक्ष्ट डाक्तर मौत हमारा पीछा कर रही है, मैं अपना काम कर रहा हूं तुम अपना करो मैंने कहा था ना, उसे डिफीज करो साइफु दिन, उसे डिफीज करो साइफु दिन, उसे डिफीज करो हाँ, सब ठीक हैं हाँ, सब ठीक हैं हाँ, सब ठीक हैं पहाँ, मत करना पूरे हॉस्पिटल को हमारे आदमियों ने खेर रखा है, चलाकी बिलकुल भी मत करना मेरे पास जो पॉम है, उस गठी-गठ दबाने से पूरे हॉस्पिटल में तबाही मत जाएगी अगर तू हॉस्पिटल को बचाना चाहता है ना, तो तुझे मेरी भात माननी पड़ेगी, चल खड़ा होजा कहां जा रहे आप वैसे इस खाने में कौन सा जहर मिलाया है तूने खाने में जहर मिलाके मुझे खत्म करने की सोच रहा है तू अब तक मेरे आदमियोंने होमनिस्टर को अगवा कर लिया होगा मैं तुम्हारी तरह नहीं हूँ, जो खाने में जहर मिलाओं मेरा काम जान लेना नहीं, जान बचाना है और ये मेरा फर्ज है अध्श प्रोड प्रोडिए हॉँ हुँ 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 आप शुक्त को कि मेरे बात सुनो बच्चों को आइसीऊ में शेफ्ट करो ओके डॉक्त रॉक्त है इश्वर ये क्या है मध्यराज को डरा कर लोगों में डर पैदा करने के लिए आज मुम्मय में जो होने वाला था पाँच जोमें उपर बंस फोट उसके बारे में थोड़ा सा डाउट है परेशानिय बढ़ती जा रही है प्रिया सब कुछ जानती है और उपर से वो मेडिया में काम कर रही है वो कुछ न कुछ इसका उपाए निकालीगी इस खबर को बहुत होश्यारे से किसी को बताए भिना किसी अच्छे काबिल आफिसर तक पहुँचाय जाएगा तो इस दुरगटना से इस शेहर को हम बचा सकते हैं ये तो अच्छी बात है कि वो आफिसर मुहमत इकबाल को जानती है और इस वज़े से सैफ उदिन का कम्प्रिटर इस्तमाल करके इस खबर को मैंने उन तक पहुँचाय था पहुँचाय तक पहुँचाय भालो ओटिस्ट खविसरमग कर्वे पेले की ओकी, ये लुआत पहुआत तक पहुँचाय तक पहुआसे हाम कर दो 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 अल्ला के करम से काम हो गया है, मंतरी को हमने उठा लिया है, हम लोग अभी ठीरिस को उपर है, उस मंतरी के बच्चा तेरे पास तो है न, उस बच्चे को लेकर तू उपर आ जा कामा दोट्वा न, खाए जा स्न तो क्याओं कामा जा जामाराば यह जात हैं तूर से य९ अधा। कि आजेया है, यह य cricket को गady यह सो कईया सबर्ख़ारेती. रहे आगले जमाहे शुराब कि तूर अजिर अ के बड़ी, कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको ना बचा पाया कर दे माफ तू मुझे को तेरा बदला लूगा मैं तो एक एक को चुम कर मारूंगा मैं तो कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको ना बचा पाया हस्ती और खेलती रहती थी तू आखों का तारा तुही तो थी कहा गए वो पल रे हस्ती और खेलती रहती थी तू आखों का तारा तुही तो थी याद तेरी आते है अब कैसे जिऊंगा मैं कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको ना बचा पाया कुछ नहीं मैं दुश्मन के नजरों में क्यों चड़ी उसने है चेना दुश्मन के नजरों में क्यों चड़ी उसने है चेना दुनिया मेरी भूली थी तू मासूम थी तेरे बिन कैसे जिऊंगा मैं कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको ना बचा पाया कर दे माफ तू मुझे को तेरा बदला लूँगा मैं तो एक एक को चुम कर मारूंगा मैं तो कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको ना बचा पाया कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको ना बचा पाया कुछ नहीं मुझे Yes, Muhammad Iqbal Sir, this is Priya Balgopal speaking Sir, I've sent an email Please check, it's very urgent बुब नहाए है कर दो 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 झाल झाल jee झाल झाल 我 झाल झाल सर बच्चों को वार्ड में ले जाकर रखना है क्या हाँ और उनके परेट्स को खबर कर देना सर ये बच्चे किसके हैं ये पैचानना मुश्किल होगा क्योंकि उनपर टैग नहीं है सर ओके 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 स्कान स्कान को देदो चल्दी मलिका सामदन कहा है कहा है कि अग। नहीं है नहीं है अग। सुफिया वाइवफ प्सरिया टूमस अग। झाल कि प्था कि व्था कि व्था कि व्था एस सेवन ना क्यूस ये भी स्त्रिलिंग है सर सुनिये ना सर ये दोनों स्त्रिलिंग है हम इने कैसे पैचानेंगे अगर डिन टेस्ट करेंगे तो कम से कम दो देन लग जाएंगे चाह ज्याँ हुआ अ हुआ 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 सिस्टर दिनिश को भुलाओ जाओ जल्दी करो कल शाम को आते वक्त क्या क्या हुआ मैं बताओ तुमको कुछ नहीं कुछ भी नहीं हुआ मैं तो ऐसे ही मजा कर रहा था मेरे मोबाइल के रेंज ना भी मिले तो भी बात कर लेता हूं मैं दिनिश जी डॉक्टर बाल गोपल बुला रहे हैं अच्छा है आता हूं जाने मन तुम अपना फोन निकल कर दो वह कहा ना फोन दो लीजिए सर सर्फ भो हुआ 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 है सिस्चर दोनों बच्चों को यहार लेकर आओ हुआ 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 है हुआ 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 है यहीं साकरिया थॉमस के बच्ची है हुआ है खटे दूके दूखे। झाल, हुआ तो अदो कि आल, है अरु हुआ पर जो गया है कर दो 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 जाता हूं इधर चुप जाता हूं इधर चुप जाता हूं अरी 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 डुच आउट और रे आपर रशनारा निस में दो जाता है। यह मस्चोच की तूचीत किया। तेरे इस कारणामे की बजे से तुझे कुछ पल में अंचाम भुगतना पड़ेगा। और कुछी पलों के बाद इस अस्पताल को हम लोग गम से उड़ा देंगे यही तेरी सजा है इस अस्पताल में हमने टाइम बॉम रखा है और वो किसी भी समय फटकता है तूने क्या सोचा डॉक्टर? तू मुझे दोखा देनेगा अब तेरी यी वज़ा से यहां सारे लोग मारे जाएंगे और ये एक बॉर है और ये वाल्टी हास रज़ेगा और इन सब की पज़ा तू है डॉक्टर सिर्फ तू अब मैं दिख्टा हम डॉक्टर तू इस होस्पितल कैसे बचाएगा दबाह होने से डॉक्टर साब जो इंसान अपनी खुद की मौत चाहता है उसे हम बचा नहीं सकते हम उसे बात करके ही काबों में ले सकते है बम का पता लगाने में या बम के भर में पताने में अगर ये पीचे हड़ गया तो कई लोगों की जान खत्र में पड़ सकती है वो या नहीं है इस खिड़की के तरफ से वो शाद भाग चुका है अगर झाल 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 झाल